जीवन में विपत्ति आ कहीं से भी सकती है कि एक व्यक्षी उदास होकर जो करके अपने मिट्र के पास गया बैठने के लिए मिट्र ने कहा क्यों उदास हो ओल्यारे कुछ नहीं आज हमारी द्रम पत्निंका जनम दिन था है जनम दिन था ऊथे तुम उदास हो एसी तोड़ीना होता है जनम दिन है जो तुम्हें प्रसंद होना चाहिए जाके उनको कुछ माखन मिस्री खिलाओ या जो तुम केक वे खिलाते हो अपने पास्चात्य संस्कृति को पूरा कर लो जाओ उदास क्यों हो बोले अरे मैं क्या बताओं मैंने सारी तयारिया करी और केक कटते ही तो जगड़ा हुआ है यह केक ही तो नास का कारण बना है बोले क्यों उनको तो प्रसंदता होनी चाहिए तुमने इतनी अच्छी तयारी करी बोले मैं क्या बताओं भया तयारी के चक्कर मे आज हम रह गए प्रेम से बोलो ऐसो कहा वहो तो बोले हमने तो भाईया जो केक बनाने वाले हैं उनसे कहा था कि जनम दिन है हमारी धरम पत्नी का और हमारी धरम पत्नी को नाम है तपस्या क्या नाम है जोड से बोलो हमने तो जही कह करके उनको दिया था कि देखो 36 वर्ष की भई है हमारी धरम पत्नी और भाई को नाम तपस्या है तो तुम जही लिख देना जनम दिन मुबारक हो प्रिय तपस्या और उस केक बनाने वाले ने जैसी केक भेजिया और प्रेम से बोलो यह जो मुस्कान है न मैं यहीं चाहता हूं कि 4 गंटे रहे चुटकुला सुनाना मेरा अभिप्राय नहीं है मेरे श्रोताओं के चेहरे पे मुस्कान लेकर आना मेरा अविप्राय है इसलिए मुस्कुराओ, प्रेम से बोलो